नमस्कार, सुमन साया नमबर अग्याती, हुँ इला पटे आजना आ सेक्षनिक वीडियो मा आप सोनु हाल दिक स्वागव करूँ जू मित्रो अगावना वीडियो मा आपने विशेशन, विकार विशेशन अने अविकार विशेशन विशेशन विशे शिख्या गुन वाचक विशेशन, संख्या वाचक विशेशन, जथा वाचक विशेशन, मातरासुचक विशेशन, अने सार्वदामी विशेशन तो सव प्रथम आपने गुण वाचक विशेशन विशे सिखी शूं मित्रो गुण वाचक विशेशन ए विशेशन नो सव थी अगत्यनो प्रकार छे गुण वाचक विशेशन एटले विशेशन नो 50 तका भाग एम कई ये तोपन खोटू नथी तो गुणवाच्छक विशेशन ने आपणे एक उदाहरणना माध्यम्थी समझे आकाश मा सीतल चंद्रना दर्शन थया मित्रो तमें अगाउना वीडियो मा उदाहरण माथी विशेशन सोत्ता सिख्याच्छो तेथी तमें अहीं तरत केश्टो के आकाश मा केवा चंद्रना दर्शन थया सीतल चंद्रना दर्शन थया चंद्र ए अहीं नाम छे अने सीतल ए नामना अर्थमा विशेश्ता दर्शावे छे तेथी सीतल ए विशेशन छे परंतो मित्रो हवे आपने सीतल सब्द ए विशेशन्ना कया प्रकार मा आवे छे एम सोधू होई तो आपने सव प्रथम सीतल सब्दने समझू पड़े सीतल एटले ठंडू अहीं चंद्र ए नाम छे औने चंद्र नो शीतल एटले के ठंडक एक गुण छे औने तेथी ते गुण वाचक विशेशन्मा आवसे चंद्र केवो छे थंडो शीतल छे औने परिणाम ने शीतल एक गुण वाचक विशेशन्छे औन्य एक उदाहरन थी वदू समझे हिमालाई उचो परवत छे उचो परवत छे अहीं उचाई ए परवत ना कद दर्शावे छे अहीं उचाई ए परवत नो कद दर्शावतु होवा थी ते गुण वाचक विशेशन्मा आवसे नामना अर्थमा ज्यारे कद नमा संदर्भमा ज्यारे विशेशता दर्शावामा आवे त्यारे ते गुण वाचक विशेशन्म बने छे मित्रो अहीं याद रग जोके कदना संदर्वमा विशेश्ता होई त्यारे ते गुण वाचक विशेशन केहवाई छे अन्या केटलाक उदाहरणों जोईए चाड़ामा चोरस मेदान छे चाड़ामा केव मेदान छे चाड़ामा चोरस मेदान छे अहीं मेदान नो आकार ए तेनी विशेशता दर्षावे छे अने परिणामे ते गुण वाचक विशेशन बन से आकार दर्शावामा आवे त्यारे पन ते गुणवाचक विशेशन होई छे जाड़ पर सफेत कबुतर बेठू जाड़ पर केऊ कबुतर बेठू? सफेत कबुतर बेठू अहीं कबुतर नो रंग ए तेनी विशेशता दर्शावे छे अने तेथी तेग गुण वाचक विशेशन बनसे लोभी सेट चाल्या गया केवा सेट चाल्या गया लोभी सेट लोभी ए अहीं सेट नो स्वभावगत गुण दर्शावे चे अने परिणा में तेग गुण वाचक विशेशन बनसे जिगनेस जडब थी दोड़ियो, जडब थी दोड़ियो, अहीं दोडवानूं कारिय थयू, अने ते कारियना अर्थमा जडब ए विशेश्ता दर्शावेचे, तेथी ते गुणवाचक विशेशान बनसे, मित्रों बधाज उदाहरणों फरी थी आपड़े एकवार जोईले क्या हीं हिमाले के वो परवचे, उचो परवचे, उचाई एतेना कदना संदर्वमा विशेश्ता दर्शावेचे, चोरस मेदान, चोरस ए मेदानना आकारना संदर्वमा विशेश्ता दर्शावेचे, सफेद कबुतर, सफेद ए रंगना अर्थमा विशेश्ता दर्शावे लोभी सेट लोभी ए सेट ना स्वभावगत गुण ना संदर्भमा विशेश्ता दर्शावे छे अहीं जडप थी दोडियो जडप ए कारियाना संदर्भमा विशेश्ता दर्शावे छे एटले मित्रो ज्यारे ज्यारे शंग्नाना कद आकार रंग गुण के कारियो वगेरेन अर्थमा विशेष्टा आवे त्यारे तेने गुण वाचक विशेषण कहे छे केटला गुण वाचक विशेषण आपने जोईए सुन्दर, खराब, चोखु, उचु, काडु, सफेद, जाडु, मोटु, घरडु, थन्डु, तीवर, समझु, लोभी, क्रूर, दयाडु, मुख्य, सोखिन, डायु, विशा, साक्डु, अजान्यु, परिचित वगेरे किटला गुण वाचक विशेषणों छे तो तमने समझायु हसे गुण वाचक विशेषण एटले सुन्ध, हवे आपने विशेषण नो बिजो प्रकार संख्या वाचक विशेषण विशे सिखी सुन्ध मित्रो अहीं सिर्षक पर्थीच तमने ख्यालावे के संख्या वार्चक एटले के जेमा संख्या दर्षावामा आवी होय ते विशेशन संख्यावाचक विशेषन नी व्याख्या छे कि जे विशेषन संख्या दर्शावी नामना अर्थमा विशेष्टा लावे तेने संख्यावाचक विशेषन कहे छे संख्या वाचक उदाहरन विशेशन ना उदाहरन जोईए प्रतिक सा पासे 20 पुस्तकों छे प्रतिक सा पासे किटला पुस्तकों छे? 20 पुस्तकों छे तो अहीं 20 ए पुस्तक नी संख्या दर्शावे छे आने परिणा में ते संख्या वाचक विशेशन छे स्नेहा पाचमा धूरण मा भणे छे, स्नेहा कया धूरण मा भणे छे, पाचमा धूरण मा भणे छे, तो यहीं पाचमो ए धूरण माटे नी संख्या दर्सावे छे, आने परिनामे ते संख्या वाचक विशेशन छे, वर्गमा साहींट विद्यार्थियो छे, वर्गमा केटल आमी वखत नापास थयो, बीजी वखत नापास थयो, तो अही नापास थवानो जे संख्या चे, ते आहे बीजी एटले बे वार थयो चे, एम दर्शावे चे, एटले अही पन संख्या नो नेदेश थयो, होवा थी, ते संख्या वाच्चक विशेशन छे. मित्रो संख्यावाचक विशेशनना मुख्यत त्राण प्रकारों छे साधी पूर्ण संख्यावाचक, क्रमिक संख्यावाचक अने संख्यांस वाचक साधी पूर्ण संख्यावाचक एटले के जे संख्याओ आपने रोज बरोज उप्योग मा लईये छिए तेवी 1, 2, 3, 4, 5, 35, 50 वगेरे आकडा किया संख्याओ तेने पून संख्यावाचक कहे छे क्रमिक संख्यावाचक पहलू, 2, 3, 4, 5, 6 वगेरे आपने क्रमिक रिते पन घणी वखत संख्याओ ने आपने उप्योग मा लेता होये छे तो ते क्रमिक संख्यावाचक थसे, संख्याँ स्वाचक घणी वखत आपने पा, अर्धू, पोन, सवा, दोड वगेरे द्वारा पन संख्याँनो निर्देश करता होये छे अने आ बधा, पा, अर्धु, पोनु, सवा, वगेरे इस पड संख्यानाज भाग छे, संख्यानाज अंस होवा थी, तेने संख्या स्वाचक कहवा मावे छे, उदाहरणों ती समझे, मेदान मा 55 छोक्रावो रमे छे, मेदान मा केटला छोक्रावो रमे छे 55, तो अहीं 55 ए होरण मा भणे छे, रुद्र कया धूरण मा भणे छे, पहला धूरण मा, तो पहलू एक क्रमिक संख्यानो निर्देश करे छे, क्रिसांगे दोड रूटली खादी, क्रिसांगे केटली रूटली खादी, दोड रूटली, तो दोड एपन, एक आखी अने एक अर्धी, एम सं संख्यांस वाचक मां आवे छे, आम ज्यारे ज्यारे साधी पूर्ण संख्या वाचक होई, एटले के पूर्ण संख्या दर्शावामा आवी होई, के क्रमिक संख्या दर्शावामा आवी होई, के संख्यांस माथी पा, अर्धु, पोनु, सवा, दोड वगेरे दर्शावामा त्यारे ते बधाज संख्या वाचक विशेशन ना उदाहरणों बने छे। तो हवे आपने विशेशन नो त्रीजो प्रकार जत्था वाचक विशेशन विशे सिखी सुँ। अने घणा शब्द थी निर्देश करवामा आवियो छे। एटले के ताराओना जूत समुह ने अहीं घणा शब्द थी दर्शावामा आवियो छे। तेमा कोई चो कस संख्या दर्शावामा आवियो न थी। एटले के ज्यारे ज्यारे नामनी संख्या नहीं परन्तु तेनो जत्थो समुह दर्नो निर्देश थयो होई त्यारे ते जत्था वाचक विशेशन बने छे अने घणा ए जत्थानो निर्देश करतो होवा थी ते जत्था वाचक विशेशन कहवा से अन्य उदाहरणों थी समझे खेडू ते बहु मेहनत करी तो खेडू ते केटली मेहनत करी अहीं मेहनतनू कोई माप निष्चे नथी, अहीं बहु शब्द थी मेहनतने दर्षावामा आवी छे, औने बहु ए जथ्था नो निर्देश करतू हो वाती, ते जथ्था वाचक विशेशान बन से, ज़ाड पर वधारे केरी छे, ज़ाड पर केटली केरी छे, तो अहीं तेन दर्शावामा आवियो होवा थी, अहीं वधारे ए जत्तावाचक विशेशाण बने चे, रस्तापर घणा पोलीच छे, तो अहीं रस्तापर किटला पोलीच छे? अगीं कोई संख्या धर्षावामा आवी नथी, परंतु पोलिस नो जे समोह चे, टोडूँ छे, तेनो निर्डेश थयो चे, आने परिणामे ते जथ़ावार्चक विशेशान बन से. तो मित्रो ज्यारे ज्यारे समुह जथो टोडू के घणाना अर्थमा ज्यारे ज्यारे निर्देश थयो होई त्यारे ती जथा वाचक विशेशन बने छे आपने जद्था वाचक विशेशन नी व्याख्या जोईये जे विशेशन पदार्थ के वस्तुनो जथो दर्सावी ते नामना अर्थमा विशेशता लावे तो ते जद्था वाचक विशेशन कहवाय छे तो हवे तमने समझायू हसे के ज्यारे ज्यारे समुहनो टोडानो की जत्थानो निर्देश थाई त्यारे ते जत्था वाचक विशेशन बने छे हवे आपने मात्रा सुचक विशेशन विशे सिखी सुन मित्रों अहीं उदाहरन जुओ छत्री गुलाबी रंगनी छे छत्री कीवा रंगनी छे गुलाबी रंगनी छे अहीं रंगनो निर्देश थायो एटले तमें तरत कैसो के ते गुण वाचक विशेशन छे तमें एकदम साचा छो परन्तु अहीं बिजू उदाहरन जुओ छत्री आच्छा गुलाबी रंगनी छे अहीं गुलाबी रंगनो निर्देश थयो छे, परंतु रंगनी मात्रा पन दर्शावामा आवी छे, गुलाबी रंग केवो छे? आच्छो गुलाबी रंग छे, एटले ज्यारे ज्यारे रंगनी मात्रा दर्शावामा आवी होई, एटले के गुणनी मात्रा दर्शावामा आ सेट नो स्वभाव लोभी छे परंतु जे लोभी ते एटले तद्धन सब्द द्वारा दर्शावामा आवयो छे एनो अर्थ था आएके सेट एकदम वधु लोभी छे वधुना अर्थमा अहीं तद्धन सब्द वप्रायो छे आने लोभनी मात्रा दर्शावामा आवी छे त एटले के पाणीनी मात्रा दर्शावा माटे साव शब्द वप्रायो छे, तेथी ते मात्रा सुचक विशेशन बन से, घोर अंधारी रातरी विती गई, तो अहीं केवी रातरी विती गई अंधारी, पन अहीं अंधारानी पन मात्रा दर्शावा मावी छे, घोर एटले के घा अंधरू खुब वदहरे मातरा मा छे, तेम दर्शाव वम्मा टे आहीं घोर शब्द वप्रायो छे। वगेरे शब्दवद्वारा मात्रा सुचक विशेशनों दर्सावामा आवे छे। हवे आपने स्तार्व नामेक विशेशन विशे सिखी छूं। परन्तु ते पहला सर्व नाम एटले सूं ए जानवू जरूरी छे। तो तमें अगावना धोरण मां सिखी ने आव्या छो के नामना स्थाने जे शब्द वप्राय तेनी स्तर्व नाम कहे छे। उदाहरन थी समझिये मोहन मंदीरे गयो। तो अहीं मोहन ए नाम छे। परन्तु घणी वखत आपने ते मंदीरे गयो। एवो पन वापरिये छिये। तो अहीं ते नामना स्थाने वप्राय शब्द होवा थी। ते ए शर्व नाम कहवाई छे। सर्व नाम माटे आपने जिन उप्योग करिये ते सर्व नाम। सर्व नामना केटलाक उदाहरनों जोईए। हुँ, तु, अमे, ते, तेओ, तमे, तेमनू, केटलूक, आटलू, आवडू, वगेरे सर्व नामना उदाहरनों छे। तो हवे आपने सिखिये सर्व नामिक विशेशन। जे विशेशन माँ नामनी साथे सर्व नाम जोडाए औने विशेश नामनी वधाडों थाई तो तेने सर्व नामिक विशेशन कहे छे। उदाहरं थी समझे, आ तारू पुस्तक छे, अहीं पुस्तक ए नाम छे, अने नामनी साथे तारू ए सर्वनाम छे, अने नामनी साथे तारू जोडाईने अहीं विशेश्ता दर्शावामा आवी छे, आ कोनू पुस्तक छे, तो अहीं तारू सर्वनाम द्वारा विशेश्ता दर्शावामा आवी चे अने तेथी ते सार्वनामिक विशेशन बन से गायत्री नगरमा मारू घर छे गायत्री नगरमा कोनू घर छे मारू तो मारू ए सर्वनाम चे नामनी साथे सर्वनाम अहीं जुडाया चे अने परिनामे ते सार्वनामिक विशेशन बन से सो नाली तेमनी बहेंचे, कोनी बहेंचे, तेमनी बहेंचे, तेमनी ए सर्वनाम झे, अने परेणामे अहिं, ते सार्वनामिक विशेशननों उदाहरन बनचे सार्वनामिक विशेशन आपणू, तेनू, आटलू, आवडू, वगेरी शब्द द्वारापन दर्शावामा आवे छे आम सर्वनामनों उल्लेक थयो होई औने नामनी साथे जोडाईने तेमा विशेशता आवी होई तो ते सार्वनामिक विशेशन बने छे मित्रो, अगावना विडियो औने आ विडियो ना माध्यम थी, तमे विशेशन, विकारी विशेशन औने अविकारी विशेशन विशे सिख्या विशेशन ना प्रकारों विशे पन सिख्या तो अहीं आपेला उदाहरणोंना माध्यम थी तमे तमारू स्वमुल्यांकन करी शको ते हेतु थी अहीं स्वाध्य अप्वामा आवियू छे आ दर्सावेल उदाहरण माथी तमारे विशेशन तार्वी तेना प्रकारो जणाववाना छे अने तेना जवाब अर्थे तमे दोरण नवनी द्वितिय भाषाना पुस्तक माँ पाना नंबर बाणू पर जोशो तो तमने मदद प्राप्ट थसे मित्रो स्वाध्य अवश्यती करशो आ संदर्भमा तमने जो कोई प्रश्ण होई तो नीचे कॉमेंट बोक्स मा चोक्कस्ती जणावशो तमारा प्रती भावव पन आपसो विडियो लाइक और शेर करशो और चैनल ने सब्सक्राइब करवानू भूलशो नहीं अगावना विडियो मा क्रिया विशेशन विशे आपने सिखीशू तो मित्रो आसा छे के विशेशन इटले सुँ विशेशन आप्रकारू समझभमा आ विडियो तमने सहायक थसे तो अगावना विडियो मा आपने क्रिया विशेशन विशे सिखीशू त्यां सुदी घरे र हो सुरेक्षित रहो और अभ्यास करता रहो धन्यवाद